कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतु पटवाली ने भाजपा पर हमला बोलते हुए पूर्व मुख्यमंत्री शिवराद सिंग चोहान को घेरते हुए कहा कि विदान सबा चुनाव में वोट के लिए शिवराद ने 30,000 रेजिस्टर जुट बोले हैं कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतु पटवाली ने कॉंग्रेस का रियालाय में प्रेस कॉंफरेंस कर भाजपा पर जम कर हमला बोला कहा कि भाठीय जनता पाठी शिवराद जी के चेहरे पर चुनाव लड़ा और मुक्र मंत्री मुहन यादफ को बना दिया पिछले 25 सालों में जितनी घटनाई नहीं हुई है उससे अधिक दो महीने में हो चुकी है लुटेरे खुलेयाम ये कहते हुए लूट कर रहे हैं कि हम सरकार के आदमी है इतना ही नहीं है जौरान पटवारी ने शिवराद सिंग चौहान पर 30,000 रेजिस्टर जूट बोले के इलजाम भी लगाए जरा सुनिए कॉंग्रेस के वर्तमान महारती जी तुपटवारी को है अद्भूत करप्षन है और सब अकबारों ने मीडिया को में साधुवार देता हुए उन्होंने कहा कि रजिस्टर अप टोल की लूट को नितिन गटकरी जी ने परदा भास किया था अभी रोज अकबारों की ख़बर है एक्ट्व का 47 चेकपोस्ट शेकपोस्ट है इसमें शोला बेरियर पर प्रजों की जांच होती है जिसका अधिकतम रेट 105 रुप्या एक्सोपांच जेम कर्वाड़ वसुली होती है 500 रुपए से 3000 रुपए तक तक आवरेज वसुली रुपए 500 रुपए से 3,000 रुपए तक मैं आप सबको भी अंडोज करता हूं कि भीना माहित लेकर आप अगबार के लोग जाओ 24 घंटे में मेरी बात को सक्तिता से पकड़ लोगे 24 घंटे में आप देख रहे हैं डखल न्यूर